आज की इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं play store को update kaise karen. तो दोस्तों, जैसा कि आप जानते हैं, जब भी आप अपने मोबाइल फ़ोन में play store को अपडेट नहीं करते हैं तो ऐसे में जब भी आप अपने play store पर किसी भी एप्लीकेशन को इंस्टॉल करने जाते हैं, डाउनलोड करने जाते हैं, तो आपको बहुत सारी दिक्कत का सामना करना पड़ता है। कभी आपकी ऐप पेंडिंग में चले जाती है, कभी आपकी ऐप डाउनलोड ही नहीं होती है। तो दोस्तों, वो सब आपको प्रॉब्लम तभी देखने को मिलती है क्योंकि आपका play store खुद ही अपडेट नहीं होता, तो बाकी ऐप्स कैसे वो इंस्टॉल करके देगा। तो आज की इस वीडियो में हम सीखने वाले हैं कैसे आप भी अपने मोबाइल फोन में play store को अपडेट कर सकते हैं। तो बहुत ही शॉर्ट वीडियो होने वाली है, तो चलिए शुरू करते हैं। तो दोस्तों, play store को अपडेट करने के लिए सबसे पहले आपको अपने मोबाइल फोन की होम स्क्रीन पर आने के बाद play store को ओपन कर देना होगा। तो जैसे ही आप भी अपने मोबाइल फोन में play store को ओपन करेंगे तो आपके सामने भी कुछ ऐसा इंटरफेस देखने को मिल जाएगा। तो दोस्तों, सबसे पहले आपको राइट साइड पर टॉप कॉर्नर पर जो भी आपके play store की आईडी होगी तो आपको भी अपने play store की आईडी की डीपी पर क्लिक कर देना है। तो जैसे ही आप भी अपने play store की आईडी पर क्लिक करेंगे तो आपके सामने भी कुछ ऐसा इंटरफेस देखने को मिल जाएगा। तो दोस्तों, यहाँ पर आपको नीचे बॉटम में दो ऑप्शन दिख रहे होंगे, settings and help and feedback का। तो आपको सेटिंग्स के आइकन पर क्लिक कर देना है। तो जैसे ही आप इस सेटिंग्स के आइकन पर क्लिक करेंगे तो आपके सामने भी कुछ ऐसा इंटरफेस देखने को मिल जाएगा। पहला मिलेगा जनरल का, दूसरा मिलेगा नेटवर्क प्रेफरेंस का, तीसरा मिलेगा ऑथराइजेशन का, चौथा मिलेगा आपको फैमिली का, तो पांचवा दिखेगा आपको अबाउट का। तो आपको अबाउट के आइकन पर क्लिक कर देना है। तो जैसे ही आप अबाउट के आइकन पर क्लिक करेंगे तो यहाँ पर आपको स्क्रॉल करना, जैसे ही आप स्क्रॉल करेंगे तो यहाँ पर आपको दिखेगा play store वर्जन का, उसमें दो ऑप्शन होंगे, update play store, learn more. तो अगर आपको भी अपने play store को अपडेट करना हो तो आपको update play store के आइकन पर क्लिक करना है। तो जैसे ही आप update play store के आइकन पर क्लिक करेंगे तो यहाँ पर आपको ऐसा इंटरफेस देखने को मिलेगा, a new version of Google Play Store will be download and install, यानी कि जो भी हमारा न्यू वर्जन है गूगल play store को हमारे मोबाइल में ऑलरेडी इंस्टॉल भी है और डाउनलोड भी है। तो दोस्तों, अगर आपको यहाँ पर ये नहीं दिखा रहा हो तो आपको सिंपली दिखा रहा होगा अपडेट, तो आपको अपडेट के आइकन पर क्लिक करना है। तो यहाँ से आपका जो play store update हो जाएगा। तो दोस्तों, कुछ इस तरीके से आप भी जो अपने मोबाइल फोन में play store को अपडेट कर सकते हैं। दोस्तों, ये थी छोटी सी इन्फॉर्मेशन, वीडियो अच्छी लगी चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलिए। Thank you.